मौनिका आप पुलिस विवाग में कारीरत हैं और ख्यत्यसगड में पदस्त हैं और मुझे अच्छा लगा कि आपने क्राइम फ्री भारत मिसन से आप जुड़ी हैं क्राइम फ्री भारत मिसन की सोच और 21 ऑब्जेक्टिव्स और पांच फंडामेंटल राइड के बारे में आपको कितनी जानकारी है सर・ जनकारी तो उत्ती नहीं है मेरे को पर यह है कि अगर क्राइम भारत से कुछ चीजे है कि क्राइम फ्री हो तो यह तो सबी लोग चाहते हैं कि स्पेशली महिला संमंदीuper जो भी होते हैं हम एक दूसरे को बताएं कि ऐसा अपरात करने से क्या हो रहे हैं क्या नहीं हो रहे हैं यह सारा चीज बताएं हर लोग चाहते हैं कि ज्यादा परात और सर आसपास के हमी हमी लोग ऐसे हैं सर कि हम लोग ही अपरात को बढ़ावा देते हैं कि हमको किसी अपरात की रोक्त हम नह करना है, आमको किसी को बोलना नहीं है, वेती आप सिकायत करने जाते भी हैं, तो हमारी पुलिस जो है ना सुनने के लिए कहां तैयार है, वह सारे केसिस में तो हमारी पुलिस अपरादियों से मिली हुई होती है और उनहां फ़ौन करके बला लेती है, एक दम सही बात है ये, क कि कई लोग होते हैं पर सभी आलग सर ऐसे नहीं होते हैं सर देखो मौनिका मैं इसमें एक बहुती अलग परस्पेक्टिव को आपको दिखाना चाहूंगा और उस बारे में आपकी जानकारी बढ़ाना चाहूंगा देखिए एक तो हमें ये समझना होगा कि हम और आप जिस सि सिस्टम जो है अंग्रेजों ने अपने लाब के लिए बनाया था उसे संगे असंगे और सिविल ओफेंस में बाटा और इतनी जटिल पिरक्रिया बनाई जिससे भारती जो है उस पिरक्रिया में उल्जे रहें और उन्हें अंग्रेजी सामराज के बुद्ध खड़े होने क उनकी हिम्मत और तागत तूट जाए ऐसे लीगल सिस्टम को ऐसे एको सिस्टम को 75 सालों के बावजूद भी हमारे नेताओं ने अपने अल्प ग्यान के कारण हमारे उपर थोपके रखा है और अभी जो तीन नए कानून आए है उसमें उन्हें कानून की आत्मा नहीं बद हुए हैं वो इस बात के हैं कि जो डिजिटल इविडेंस हैं उन सबको एडिमिसीबल बना लिया गया है वीडियो कॉन्फरेंस और बाकी उसके उस तरीके के कुछ प्रावधानों को किया गया है लेकिन हमने अपने कानून की आत्मा नहीं बदली है तो अपराद मुक्त भा इविडेंस का अंतर खतम हो जाएगा आदमी को अपनी बात रिपोर्ट करने के लिए ठाने नहीं जाना होगा पुलिस को भी नहीं जाना होगा कोई भी इमपैनल वेक्ती अपने एप के साथ पहुँचेगा और आपका जो है ना केवल एफ आईयार रेजिस्टर होगी बलक और वो बहुत सारी ऐसे जो है ना चीजों को भी कैप्चर कर पाएगा जो आज की पुलिस कैप्चर नहीं कर पाती है और उस जो रिपोर्ट करेगा उसे उसके लिए रिवेन्यू मिलेगा तो देखिए आज क्या हो रहा है कि आपके साथ अपराद हो रहा है आप दुखी है आप पीडित हैं आप भटक रहे हैं आपकी F.I.R. दर्ज नहीं हो रही है और कई बार जो है अपोनेंट एदी प्रभाव साली है और राजनेतिक उसका है तो राजनेतिक प्रभाव में या पैसे के प्रभाव में विक्टिम के बुद्ध जूता फरजियों मुकदमा सायम क कि बात को बीच में रोक के मैं यह बुलना चाहूंगी सर्थ कि आपने कहां कि पुलीस वाले रिपोर्ट डर्ज नहीं करते हैं हमारा विभाग ऐसा है सर्पर हमारे विभाग में सर हम लोग जो छोटे करमचारी है वही सस्पेंड होते हैं उन्हीं के उपर आरोप रत्यारो चाहें तो बड़े उच्छे दिकार्यों का फून आ जाता है और लिखते हैं लेकिन हम सस्पेंड होते हैं सर इस बीच में ना DSP सस्पेंड होता ना SP जाता कुछ नहीं होता सर बिल्कुल सही कहां आपने बिटे बहुत ही अच्छी बात आपने कही है अब सवाल उठता है कि कंडक्ट रूल और जो आपके नियम बनाये गए हैं वो अंग्रेजों ने अपने लाब के लिए बनाये थे जिससे अंग्रेज जो है भारतियों को डॉम्नेट करते रहें अब उन अंग्रेजों की जगे हम IPS ओफिसर्स आ गये हैं आ गये हैं कि नहीं आ गये हैं तो जब भा अग्रती लोग आने के बाद हमें अपने नियम कानूनों में परवरतर लाना चाहिए था कर नहीं लाना चाहिए था लाना चाहिए ना सर पर IPS अधिकारी ही तो भी अपने उसमें रहते हैं ना सर नहीं मैं आपकी बास से सहमत हूँ और मैं इसे गुपेंड नहीं करूंगा लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि नियम कानून तो IPS आफिसर नहीं बना रहे हैं उसमें जो बदलाओ होना चाहिए था जिससे कानून और नियम की आत्मा बदल जाती हर विक्ति की सुनवाई होती सही काम करने वाले को प्रोटेक्शन मिलता और गलत काम करने को पुरसाहन देने वाले को सजा मिलने का एक वेवस्ता होती तो जो आपकी पीड़ा है वो कम हो जाती कि नहीं हो जाती अब आपको मेरी बात हो जाए है कि अधी हम व्यष्था को पहले जो चलता था इस इस पर अधिकारी आते थे प्रमूर्ट है अभी जो है चैसे आपका राज्य हो चैसे हमारा यह सब में यह आई इस आरे कि पर सब को शर आते ही ब्रेश्टाचारी आते ही सब को सर्व सुईधा रहएं सारे चीज्जे को अपलब्द होनी चय को तो उसमें भी ये करमचारी पीस्ते है उसले है अब राध्यों को तो बढ़ावा कहीं न कहीं बिल्कुल आप सही कह रहे हैं और मैं आपकी जिजक को भी समझ पा रहा हूँ जो आप नहीं कह पा रही हैं मैं उसे भी समझ पा रहा हूँ मैं सर मैं अपनी बात आपको अज खुल के बोल रही हूँ मेरे साथ सर 2009 में एक हाथसा हो गया था कि अग साफ नहाते हुए मेरा किसी ने वीडियो बना दिया था थे के तो उस वीडियो में सर मेरे उस समय में स्पोर्ट में थी में कबढ़डि की नेशनल प्लेयर हूं और मेरा मैर्ड भी है पूली स्टीम सेργोप अन्यवरम्हाइब और है् में आता था जी तो एक वार हम बीच में आपको टोकेंगे कि आप ऐसे कोई बात मत कहिए जो कि जब कल पब्लिस हो तो आपको उसमें दिक्कत ना हो तो जो भी बात कहें उसे सहित और नेंतरत भासा में कहें जो हमारी बातलाप है ये कल क्राइम फ्री भारत मैं अपनी बात को इसलिए रखना चारी हूँ सर पुकि मैंने चाहती है वो हर लड़की के साथ में वो हूँ उसको पुर हमारे जोच्चे दिकारी हैं उसको फुल सपोर्ट करें फुल लो करें मेरे साथ घटना घटी थुई है मैं तो उस घटना को वो करके खड़ी हो गई मैं आपकी पीड़ा को समझ रहा हूं मैं केबल इतनी बात कह रहा हूं कि जिस महाँ परवर्तित भारत की 21 लक्षों के साथ अपराद मुक्त दिश्टाचार मुक्त भारत की जिसमें पांच फंडामेंटल राइट के साथ फंडामेंटल राइट टु एंप्लाइमेंट, फंडामेंटल राइट टु हेल्थ, फंडामेंटल राइट टु फूड और जहां हम फूड की बात करेंगे तो अनकेला नहीं है उसमें दूद की पातरता भी होगी उसमें घी की पातरता भी होगी उसमें उसरीयों की पातरता होगी और इनमेंसे एदी आपके पास पैसे नहीं है तब भी यह पातता आपको मिलेगी और कोई भी दूसरी में अपनी बात रखने के जरिये मैं हर वो माबापको हर अधिकारियों को यह बोलना चाहरी हूं साथ मेरैं जो घटनगाटी दूसरे के साथ ना हूं उनका सपॉट करें उह बसुंदर क्योंकि मैं समेली स्वतियर स्ब्राइश्म कोय दूसरा ना सम्हाइब सके तो आपको एो एक बीदी में ठीट्न होके मैं फीर से नौकरी कर रही हूं उन्हाची जगें पर हूँ वो तु मेरे साथ जो 2009 में घटना घटी थुई थी उसका में वाट्चाप वगरे का जमाना नहीं था तो किसी ने नहाते भी वीडियो बना दिया था फिर उसके बाद मेरे को फोन मेरे को जुड बोलके लाइन भेजा गया कि तुम्हारा तुमको बुला रहे हैं ऐसा करके सर क्या एक लड़की अगर किसी के साथ बाइक में बैड़ गई घूमली तो क्या सर उसके करेक्टर को उगली उठाया जाता है नहीं बिल्कुल नहीं सर अगर मैं सेंडो बन्याइन पहन रही हूं तो क्या वो लड़के ही पहन सकते लड़के नहीं पहन सकते अपने निजी समय में मर्यादा का ध्यान रखते हुए हरको अपने एक शार के साथ से बस्त्र पहने की सुतंता है लेकिन कोई गलत संदेश ना जाए ये भी जिम्मेवारी बनती है तो सर ये गलत संदेश अच्छा भला हम तो समय नहीं नहीं थे सर हमको नौकरी का उतना ज्यान नहीं था नहीं हम किसी प्रकार के कानून के बारे में कखगा जानते थे तो उन्होंने मुझे भेजा फिर थोड़े दिन बाद मेरे को फोन आया मैं अप्रेल से वापस आ गई थी सर अगस्तमा में मुझे फोन आया कि मैं तुम्हारा ऐसा सा वीडियो बना हुआ है तुम सीख लेके घर पे रहो तुम बाहर मत निकलो तो मैंने मैंने कहा मैंने तो फिर मैंने अपने घर पे चर्चा करी कि ऐसी इसी बात है तो मेरे घर वालों ने मुझे घर से बाहर निकाल दिया और क्या बोलते हैं तुम जो वहां पर वह करो मेरे फैमिली पूरे मेंबर से जितने मुझे बिलकुल एक दम छोड़ दिये उन्हों ने आपका साथ नहीं दिया नहीं दिया सर इसका फाइदा दूसरे उठाय मेरे और नमबर से मेरे को कॉल आता था बोले तुम्हार एक और वी को शबूर्ट नहीं करना चाहिए था जिन लोगों ने आपको ब्लेक मिल किया उनको जेल भी पेजा जाना चाहिए था पर उस तक्यानि किसी ने कुछ से ने किया मेरे अधिकारी मेरा पी जाज बैठा दिये तो यह मैं तो पीड़ीता थी आस में वियाचा कूत मुझे समझ जा रहा है कि मैं पीडीता थी उसमें तो मेरा जच क्यों बिठाया गया और पेपर में भी आ गया कि फलाने महिला रख्षा का वीडियो नहाते हुआ असली वीडियो आया था ऐसी कुछ उसमें वह नहीं थी असली नहां रहे थे और कुछ नहीं था मेरे को बहुत प्रेशर डाले आप इस बंगले चले ऑ उस बंगले चले जोओ आपका केस ख सब्सक्राइस खतम हो जाएगा यह रहा हम नहीं सबस्त्राइफियो क्या अधिकारियों को नहीं समझना चाहिए था मैं तो पिडीता थी न अब इसमें एक दूसरा पहलोड था है कि आप विक्टिम हैं और आपके साथ अन्याय हुआ और आप उसकी जाच गलत धंक से इस्तापित की गई और उसमें सही जाच नहीं की गई और आपको दंडित भी किया गया इसमें आपको रहात मिलने के साथ जिनों ने गलत किया उनकी अकाउंटेबिल्टी निधारत होना चाहिए या नहीं होना चाहिए बिल्कुन होना चाहिए थूसरा तो क्या नियम कानून में इसका प्रावधान नहीं होना चाहिए के लिए आप गलत जाच करेंगे तो दंडिके भागीदार भी होंगे और पीड़ता को आपको कंपनसेशन भी देना होगा और वो भी अपनी जेव से देना होगा ये नियम हों में प्रावधान कौन करेगा ये नियम बरना चाहिए बिल्कुल सर आप जल गलत जाच कि और आपको बिल्कुल अपने जेव से बरना चाहिए तो मैं यही बात कह रहा हूँ कि क्या एक महापरवर्टित भारत बनाने में हमारे छोटे पदपर विराजित हबलार के पदपर विराजित जो है मौन का गुप्ता क्या जुड़ना चाहेंगी क्या अपने से जुड़े लोगों को सपतकृत कर संकल पित करके दस उर्जावान पिक्तियों को जाहिए वो परवार के सदस्व हो चाहिए रिष्टेदार हो चाहिए मितर हो चाहिए पडोसी हो चाहे संग्ठन में साथ में काम कर रहे हूँ उनको सपतकृत कर संकल्पित करके दर दस लोगों को जोडने का नौ दिन काईदी हम संकल्प पूर्ण करते हैं तो हम नौ में दिन सौ करोड हो जाएंगे कितने हो जाएंगे? और ये सौ करोड लोग जो 31 लक्षों के साथ और 5 फंडामेंटल राइट के साथ जो महापरवर्टित भारत की हम बात कर रहे हैं उसे आज हमारे बोट से चुने गए नेता सुनने के लिए और करने के लिए मजबूर किये जा सकेंगे और मजबूत किये जा सकेंगे? जी से हाँ या नहीं? नहीं सहीं बढ़ लो तो क्या एदी हम दूसरों से पेच्छा करेंगे कि वो ऐसा कानून करते या अदिकारी बदल जाए या अदिकारी की ये दुस्ता पूर्ण जो है भासा का उपयोग करने की हिम्मत ना हो इस से जादा दुस्ता मुझे नहीं लगता है कि कोई और संभव है तो इसका बदले हुआ भारत जिसमें हर किसी को जो है अपराद मुक्त भारत मिले विश्टाचार मुक्त भारत मिले जिसमें जो हैना टेक्स मुक्त भारत भी मिल जाए एक सर्मुक्त भारत भी मिल जाए ऐसा भारत एदी संभव है और नौ दिन के सरल उपाई से संभव है तो आपको नहीं लगता है कि हमें इसे सरल उपाई के तहत हम जो कर रहे हैं वो अपना करते रहें इस पुरिकरिया में भी दस मिनिट पना मिनिट एदी हम देंगे तो नो दिन में ये महा चमतकार हो सकेगा और आज हमारे बोट के चने हुए नेता हमें ऐसा महा पर बढ़त भारत देने के लिए विवस होगी इसमें हमारी जाती हमारा धर्म, हमारा संप्रदाए हमारी राजनितिक प्रतवधता बाधा नहीं बनेगी हम जो भी सोच कर रख रहे हैं जो भी चिंतन कर रहे हैं जो भी क्रिया कलाव कर रहे हैं